CAPF(AC) 2024 का अब एग्जाम्स में बहुत कम दिन है, तो जो आपके Current Affairs के क्वेश्चंस जो एमसीक्यू आपके अपलोड हो रहे हैं वो एमसीक्यू का ये कंपाइलेशन आपको मैं धीरे धीरे करके वन वीक में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। इसमें जो है वो इस वीडियो में लिंक आपको मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक पीडीएफ का मिल जाएगा। और आपको जो Current Affairs करने हैं इन नॉर्मल, देखो एक चीज ध्यान रखना कि जो यूपीएससी है अनप्रेडिक्टेबल है, उसमें से आप कितना भी कर लो कुछ छूटेगा, कोई कभी कहीं नहीं सकता कि हम हंड्रेड परसेंट किए हुए हैं। अब तक तो किसी का 250 में से 250 नहीं आया। Current Affairs में भी वही सिचुएशन है। आप हो सकता है कि संजोग है कि आप मैक्सिमम क्वेश्चन कर लो, लेकिन मान के चलो 20 क्वेश्चंस हैं करंट के, हो सकता है डायरेक्ट वो करंट के नहीं हो, लेकिन करंट से रिलेट करके सपोज 20, तो 20 में 20 में से कोई हो सकता है 18 बना ले, कोई हो सकता है 10 ही बना पाए। तो हम जो लास्ट एक तरह से वन ईयर का जनरली ज्यादा करते हैं, तो जो आपको करना है अभी जून 23 से लेकर के और जुलाई, ये जून 23 से लेकर के आपका जून 24 तक का करना है, ठीक है। तो जून 2024 तो जो चल रहा है उसमें से बीच में देखो थोड़ा सा फेब में आपका बंद था और यानी कि थोड़ा सा इस ईयर में आ, कुछ समय के लिए करंट अपलोड नहीं हुआ था, लेकिन जो बाकी अपलोड हुआ है उसमें से मैं ये सारे प्रोवाइड करा दूंगा। अब इसको देखो यूज कैसे करना है, ये मैं आपको पीडीएफ दिखा रहा हूं। तो इसमें से जून मंथ का इसमें मैं प्रोवाइड करा रहा हूं, वैसे ही नेक्स्ट वीक तक यानी नेक्स्ट एट डेज में सारे मैं प्रोवाइड करा दूंगा, यानी कि आपको जून 24 तक का करवा दूंगा, वो दिल दे दूंगा। अब उसको पढ़ना कैसे है, देखो जो आपके ये क्वेश्चंस हैं इसमें देखो ये डायरेक्ट अब ये फर्स्ट जून 2023 से है, उसके बाद उसी वैसे ही। अब लेट अस टेक ये क्वेश्चन था Araku Valley coffee which was seen in the news is from which state. अभी देखो अराकू वैली वैली जो है वो आपका आंध्र प्रदेश में है, तो ऑब्वियसली कॉफी भी वहीं का होगा। अब ये आपने आंसर देखा, देखो इसके बाद एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा है तो उसको भी आपको देख लेना है क्यों एक्चुअली ये चर्चा में था। तो अराकू वैली का coffee from Andhra Pradesh recently received, actually ये वन ईयर पहले का है, लेकिन जो आपका कभी कभी क्या होता है ना वन एंड हाफ ईयर का भी है तभी यूपीएससी रिसेंटली करके देता है, तो आपको फर्स्ट जून ट्वेंटी थ्री से कर लेना है और आपका जून ट्वेंटी फोर तक के लिए। तो ये आ, क्यों received the national programme for organic production certification from development authority APEDA, agriculture and processed food products export development authority, coffee and pepper being procured by the Girijan cooperative corporation corporation from the tribal coffee farmers at Chintapalli division received the certificate. तो ये इस कारण से आपका था। अब जैसे देखो वर्ल्ड नो टोबैको डे जो होता है वो आपका थर्टी फर्स्ट मई को मनाया जाता है। अब जब 24 का करोगे तो 24 का आएगा, ये 23 का है तो 23 का है we need food not tobacco, ये 23 का था। तो वैसे ही देखो हमने आंसर्स यहीं पुट कर दिए ताकि आपको एक्स्ट्रा एफर्ट न लगाना पड़े, क्योंकि अब रट्टा एक तरह से लगाना है। अब ये देखो जो था world no tobacco day, also known as anti tobacco day, has been observed every year on May 31st to raise awareness about harmful effects of tobacco. अब ये 23 का जो थीम था, वैसे ही देखो तो इस ढंग से आपको सारे करना है। जैसे अभी आपको देखोगे कि बहुत बार अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस दिए रहते हैं, तो ये क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस हैं जिससे आने की प्रोबेबिलिटी, एक चीज ध्यान रखना, मे बी पॉसिबिलिटी ये होगा कि जैसे लास्ट प्रीवियस ईयर्स में हम देखते हैं जो पेपर वन है या पेपर टू है, क्वेश्चंस आपके बहुत बार क्या होता है रिलेटेड एस्पेक्ट से आते हैं। अब कोई जरूरी नहीं है एकदम इसी फॉर्म में आए, नहीं, कभी कभी क्या होता है दो तीन कंसेप्ट्स को मिला करके आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस ढंग से आप क्वेश्चन देखोगे, उसके एक्सप्लेनेशन देखोगे और वैसे ही आपको ध्यान सारे को करना है सबको ये। तो अब देखो इसमें से लगेगा ना कि बहुत सारे पेजेज हैं, लेकिन सारे पेजेज में भरा हुआ कंटेंट नहीं है ना। अब ये देखो ये क्या है, पेज तो आपको लग रहा है, लेकिन अब इसको हम क्या करें, सबको स्मॉल स्मॉल कर दें तो ये बहुत कम पेजेज होगा, तो आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो इस वजह से कंपाइलेशन आंसर्स आपको यहीं दे दिया गया है ताकि आपको परेशानी होने लेने की जरूरत नहीं। एक्सप्लेनेशन हमेशा देखोगे, क्वेश्चन तो देखा ही आपने कि या, इसका आंसर ये होगा, और जो जो एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है तो उन एक्सप्लेनेशंस को जरूर देखोगे। वैसे कर करके हम सारे क्वेश्चंस को आपको ये कर देंगे, ठीक है। अब जस्ट ये था, जैसे which of the following football club became most valuable football club in the world as on June 2023। अब जून 23 के अनुसार है रियल मैड्रिड है, तो आपको ये देखना होगा कि for the second time in a row Real Madrid football club is listed as the world's most valuable football club of the world. The Spanish club Real Madrid tops the list for the second year in a row with a value of USD 6.07 billion. Second on the list is English club Manchester United, ठीक है, with a value of USD 6 billion. Barcelona, another uh, Spanish club, is third on the. अब देखो जैसे इसको आपने एक देखा, कोई जरूरी नहीं है यहाँ सर्च करने लगो, लेकिन इससे रिलेटेड यदि आगे आता है तब उसमें से आपको थोड़ा सा मेमोरी में ध्यान रखना है। तो वैसे करके आपको सारे ये ये पूरे जो हैं जून मंथ के, जून 2023 के हैं, ठीक है, जून 2023। इसका जो पीडीएफ है वो पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप वाले में भी मिल जाएगा, और प्लस ये इसका जो वीडियो, ये ये जो पीडीएफ है उसका आपका जो लिंक है गूगल ड्राइव लिंक, ठीक है, गूगल ड्राइव लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको देख लोगे। मैं, अ, अभी आज आपका थर्टींथ है, तो ट्वेंटियथ तक मैं सारे आपका कर दूंगा और बहुत सारे, अ, चीजें पेंडिंग है उसको भी मैं डेली डेली करके थोड़ा थोड़ा करूंगा, ठीक है। फिर कुछ भी आपके क्वेश्चंस क्यूरी रहेंगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। Okay, thank.